एक ऐसा लैपटॉप जो कि काफ़ी बढ़िया प्राइस के अंदर मिल रहा है और अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर है तो ये लैपटॉप आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर रहने वाला है। और मैं बात कर रहा हूँ Lenovo IdeaPad gaming 3 की।
Me and the odds, we stuck together, we two peas in a pod. Get dealt a bad hand, I'm there seizing the cards. We'll never be separated till we seeing the gods. We truth in my word.
इसके स्पेक्स के बारे में बात करने से पहले मैं आपको इसका प्राइस बता देता हूँ, एक लाख पाँच हज़ार। ये काफ़ी पावरफुल लैपटॉप है और अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और gaming भी अगर आप करना चाहते हैं तो आप आराम से कर सकते हैं। इसमें जो प्रोसेसर है वो 12th जेन का Intel core i seven twelve seven hundred H और फोर्टीन कोर्स हैं, ट्वेंटी फोर एम बी की कैश मेमोरी है। प्रोफेशनल कंटेंट क्रिएटर के लिए ज़रूरी होता है एक अच्छे डिस्प्ले का होना, तो इसमें काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले मिलती है। 16 इंच की डिस्प्ले है और जो रिजोल्यूशन है वो ninety twenty into twelve hundred है और I P S panel है। वन सिक्सटी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस है, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है और hundred percent S R G B मिलती है। इसमें सोलह जी बी रैम है, D D R four thirty two mega hertz वाली, अपग्रेड नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा रैम की नीड है, सोलह जी बी से ज़्यादा अगर आप अपग्रेड करना चाहेंगे फ्यूचर में तो देख लेना। और अगर एस एस डी की बात करें तो पाँच सौ बारह G B S S D है, एक्स्ट्रा स्लॉट भी नहीं है। अगर आप एक्स्ट्रा स्लॉट होता तो ज़्यादा बेटर होता, बट इसी को आप निकाल करके यहीं पे वन टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो आपको ग्राफिक कार्ड मिलता है वो काफ़ी पावरफुल है, R T X thirty sixty मिलता है। इसकी जो टी जी पी है वो एक सौ पाँच वॉट की है। बट अगर मैं दूसरे gaming laptop की बात करूँ जो कि आर टी एक्स 3060 के साथ में आते हैं तो उसमें आपको 140 वॉट की टी जी पी मिलती है। तो इसीलिए ये जो लैपटॉप है इसमें आपको डिस्प्ले ज़्यादा बेटर मिलती है, कलर एक्यूरेट मिलती है। इसीलिए ये लैपटॉप कंटेंट क्रिएटर के लिए ज़्यादा बेटर है। अगर आपको gaming मेन प्रायोरिटी है आपकी तो फिर ये लैपटॉप आपके लिए नहीं, बट अगर आपके लिए डिस्प्ले कलर एक्यूरेट चाहिए और आपको बेटर सी पी यू चाहिए, प्रोडक्टिविटी के लिए लैपटॉप लेना है तो फिर ये काफ़ी बढ़िया है अपने प्राइस के अंदर। इसमें 71 वाट आवर की बैटरी मिलती है, तो अगर आप डे टू डे यूज़ में नॉर्मल यूज़ करते हैं तो थोड़ा इसमें बैटरी बैकअप अच्छा मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप भी उतना बुरा नहीं है, बैटरी भी बढ़िया मिल जाएगी। बाकी पोर्ट्स वगैरह आप देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके कि कौन-कौन से पोर्ट्स मिलते हैं। वाईफाई 6 मिलता है और ब्लूटूथ 5.2। तो अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर है और 1 लाख तक के अंदर अगर आपको बेस्ट लैपटॉप चाहिए तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप इस लैपटॉप को एक बार ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर आप बाई करते हैं तो प्लीज़ मेरे लिंक के थ्रू बाई करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो मेरी भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इंस्टा पे अगर फॉलो नहीं करा है तो आप फॉलो ज़रूर कर लेना। अगर आपको वहाँ पे लैपटॉप बाइंग गाइड चाहिए तो फिर आप इंस्टा पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आप सभी को रिप्लाई करता हूँ। मिलता हूँ ऐसे ही किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।